हेलो एंड वेलकम टू उन्नती कंपेटिशन क्लासिस इस वीडियो को सुरू करने से पहले मैं आप सभी का करना चाहूंगा बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी ने लुसेंट वीडियो के पार्ट वन को जो अपना प्यार दिया उसके लिए रियल दिल से आप सभी का बहुत क्योंकि उस वीडियो में बहुत सारे कमेंट्स आएं काफी सारे लोगों ने अपने उत्तेजना दिखाई कि सर वीडियो जल्दी पब्लिश करो पार्ट टू करो पार्ट टू जब मैंने वीडियो पब्लिश करा उसके तुरन बात काफी लोग रिपलाई आए पार्ट थी करो तो इस तरह से आज मारा कारवा बढ़ चुका है लुसेंड पार्ट स्यवन के और देखिए इस वीडियो में मैं डिसकस करूंगा आपसे परमारवंस के बारे में जो उसमें एक राजा थे आपके राजा भोज उनके बारे में आज हम डिसकस करेंगे उसके बाद हम चले जाओकरस्थान, मंदिल और वैदरात मंदिल भी हमें इस वीडियो को सुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूंगा कि आप अपनी साथ रखे एक नोट बुक और इस वीडियो में जो जो इंपॉर्टन फैक्ट होंगे केवल उन्ही के बारे मैं आपसे डिसकस करूंगा आपको ये वीडियो भी पसंद आएगा चलिए सुरू करते हैं देखिए परमारवंस से हम सुरुवात करते हैं इससे पहले के जो भी पेजिस थे जो भी टॉपिक थे हमने वो सब कंप्लीट करें आज हम इस वीडियो में शायद मंदेकाली भारत के सुरुवात कर दें वो द्हारवंस का सरवादिक स्क्तिसाली सह सकता राजा भोज वह ही राजा भोज, कहां गंगुतेली, तो यह राजा भोज का जो संबन्द है वो अक्छली बोपाल से है तो यह जो भोज थे राजा भोज यह बोपाल से संबन्द रखते थे अभी इसके बारे में डिस्कस करेंगे देखिए आप याद रखेगा परमारवंस के संस्थापक थे उपेंद्र राज और इनकी जो कैपिटल थी वो थी धार मार कराया अब देखिए यहां से कोशणस यह बनता है कि भूज पुर्णनामक էील किस स्थान पर है किस स्ठेट पर है किस तरह से आप से कोशणस। और गंशानमें पोँच्छा गया है आपके रेलवे के त्यारी कर रहे हैं उनको तो यह टौपिक याद रखना रखना है उसाथ में लेकिन जो बच्चे एससी के त्यारी कर रहे हैं तो उनके लिए तो ये सभी लाइन काफी इंपोर्टेंट है तो आप इसको नोट करिए और याद करिए आगे हम बात करते हैं देखिए नैस दिया चरीत के लेखक सिरी हर्थ एवं परबंद चिंतामडी क के लेखक कौन थे राइटर का नाम क्या था इनके राइटर का नाम था मेरू तोंग देखिए राजा भूज ने चिकिस्ता गडित एवं व्याक्रण पर अनेक करंथ लिखे भूज करत युक्ति कल्पतरू में वास्तु सास्तर के सांसाथ विविद विज्यानिक यंत्रों उनके उपयोग का उलेक करा गया है अगला जो पॉइंट है वो है आपका नव सहा सांग चरित के रचेता पदम गुप्त दस रूपम के रचेता धरंजय गनिक हलायुद इवं अमीत गती जैसे विद्यान वाक्य पती मुंज के दरबार में रहते थे देखे ये जो पॉइं पॉइंट है आपका पिलिम्स एक्जाम के पॉइंट ऑफी से इंपॉइंट है और खास तोर पे ये पॉइंट बनेगा आपका जिनका युपी पिलिम्स का एक्जाम है जुलाई में जो होने वाला है उनके पॉइंट ऑफी से काफी इंपॉइंट है तो आप इसको ये जो वक्यपति मुंझ ये जो नाम है इस नाम को आप नोट करिए आगे बढ़ते हैं हम लोग कभीराज की उपादी से विभुशित सासक कौन था कभीराज की उपादी से जो विभुशित सासक था उसका नाम था राजा भोज और भोज ने अपनी राजधानी में सरस्वती मंदिर का निर्मान कराया था किसने सरस्वती मंदिर का निर्मान कराया था ये कराया था भोज ने और ये मंदिर कहां पर है ये मंदिर है बोपाल में और इस मंदिर के परिसर में संस्कित विद्यान ने भी खोला गया था और राजा भोज के सासन काल में धारा नगरी एक नगरी थ ये थी विद्या एवं विद्यानों का ये पर्मुक केंद्र थी भोज ने चितोण में तिरी भूवन नारण मंदिर का निर्मान कराया और भोशपुर नगर की स्थापना राजा भोज ने की थी भोशपूर नगर की स्थापना किस ने करी थी तो ये करी थी राजा भोज ने परमारवंस के बाद तोमरवंस का उसके बाद चाहमानवंस का और अन्तिते 191297 इस्वि में अलाउदिन खिल जी के सेनापती नसरत खां और उलुग खां ने मालवा पर अधिकार किया अभी देखिए इसमें जो ये टॉपिक था परमारवंस इसमें केवल आपको क्या क्या याद रखना है संस्थापक, उपेंद्र राज, कैपिटल, धारा नगरी, राजा भोज का संबन था भोपाल से और भोजपुर नामक जील का निर्मार कराया राजा भोज ने और उसके बाद हम बात करेंगे भोज ने अपनी राजधानी में कौन सा मंदिर बनाया था सरस्पती मंदिर और धारा नगरी किस-किस चीच के लिए फेमस ही यह थी विद्या एवं विद्यानों का परमुब केंद्र उसके बाद आपको याद रखना है कि तिरी भूवन नारण मंदिर भोज ने कहाँ पर इसका निर्मार कराया था तो उसका निर्मार कराया था चित्तोड में और भोजपुर नगर के स्थापना किसने करी थी राजा भोज ने बस इतना है आपको इसमें याद रखना है आगे हम बात करते हैं चंदिरवंस के बारे में कि परतिहार सामराजीय के पतन के बाद बुंदिरखंड के भोमी पर चंदिरवंस का स्थांतर राजनेतिक इतिहास प्रारंभ हुआ बुंदिरखंड का प्राचिन नाम क्या है देखें बुंदिरखंड का जो प्राचिन नाम है वो है आपका जिजाक भुक्ति और चंदेरवंस का संस्थापक कौन था इसका नाम है ननुक और इस्थापना कब करी गए थी 1831 सेश्वी में और बात करते हैं इसके कैपिटल की इसकी राजधाने की तो इसकी राजधाने थी खुजराओ और प्रारंभ में इसकी राजधाने अपको ओप्शन 4 देगा चारों में आपको खुजराओ मिलेगा और कालिंजर भी मिलेगा या आपको मिल सकता है महूबा तो आपको यार दखना है कि वो क्या पूछ रहा है अगर वो पूछ रहें प्रारंभ के बारे में कि प्रारंभ में कैपिटल क्या थी पर्थम कैपिटर क्या थी या सुरुवात में उसकी कैपिटर क्या थी तो आपको याद रखना है कालिंजर या फिर महुबा आगे हम बात करते हैं कि चंदिर वंस का पर्थम स्वेत्यंत्र एवं सबसे परतापी राजा कौन था ये था यशो वर्मन देखें यहां से हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं जो important point है उसकी और बढ़ते हैं कि यसो वर्मन के बारे में हमने बात करी कि चंदिर वंस का पर्थम स्वेत्यंत्र एवं सबसे परतापी राजा कौन था यसो वर्मन अब हम इसके आगे बढ़ते हैं कि यसो वर्मन ने कन्योश पर आकरमन कर परतिहार राजा देवपाल को प्राजित करा भाराया उसको और उससे एक विश्णू की परतिमा उसको प्राप्त होई थी जो उसने इस्थापित करी कहां पर खजुराहो के विश्णू मंदिर में वहां के राजा जो थे वो थे राजा देवपाल उनको हराया था और वो मुर्ती इस्थापित करी थी खजुराहो के विश्णू मंदिर में आगे हम बात करते हैं देखिए धंग के बारे में जैसे कि आप देख रहे हैं नीचे देखिए धंग ने जिनात विश्वनात एवं वैदनात मंदिर का निर्माण कराया और कंदरिया महादेव मंदिर का निर्माण धंग देव द्वारा 999 इस्थी में किया था आगे बढ़ते हैं देखिए धंग ने जो अपने सरीर का त्याग करा था इसके बारे में हम डिसकस करेंगे देखिए पूरा पढ़ते हैं पहले लाए हम अराम से कि धंग ने गंगा जमना के संगम में सिफ की अराधना करते हुए मतलब उनको याद करते हुए उनकी पूजा करते हुए अपने सरीर का त्याग किया ठीक है धंग ने क्या करा गंगा जमना के संगम में सिफ की अराधना करते हुए अपने सरीर का त्याग किया तो गंगा जमना के संगम में किसने अपने सरीर का त्याग करा उसका नाम था धंग और वो किसकी अराधना कर रहा था किसकी पूजा कर रहा था वो कर रहा था सिव की ठीक है देखे आगे और भी जो पॉइंट है उसके बाद चंदेल विद्याधर तो यह सब पॉइंट इतने इंपॉर्टिन नहीं है तो मैं इसलिए इस में रहने वाले कृष्ण मिस्त्र ने परबोध चंद्रोद्या की रचना की थी इन्होंने महुबा के समीप किर्ती सागर नामक जलासे का निर्मान किया था किर्ती सागर नामक जलासे का निर्मान किसने करा था और कहा करा था सवाल यहां पे यह बनता है यह जो करा था महु किर्ष्न मिस्र ने ये करा था मतलब जलास्य का निर्मान करा था आगे हम बत करते हैं देखिए अल्ला उदल नामक दो सेना नायक परमिर्द देव के दरबार में रहते थे जिन्होंने पिर्थ्विराज चोहान के साथ युद्ध करते हुए अपनी जान गवाई थी अगला जो पॉइंट है वो ये है कि चंदेल का अंतिम सासत कौन था उसका नाम क्या है तो उसका नाम था परम्रिदी देव ने बारा सो दो में कुतुब दिन एबग की अधिनता सुईकार कर ली इस पर उसके मित्र अजय देव ने उसकी हत्या कर दी आगे बात करते हम सौलंग की वंस के बारे में अथवा या पिर गुजरात के चालुप के सासत के बारे में देखिए सौलंग की वंस के बारे में बात करे जा है तो संस्तापक कौन थे हमको यह याद रखना है संस्तापक थे इनके मूल राजपर्थम और इनकी राज़ाने थी अनहिलवार और मूल राजपर्थम सैफ धर्म का अनुवाई था भीम पर्थम के सासनकाल में महमूद गजनी ने सोमनात के मंदिर पर आकरमन किया भीम पर्थम के सामंत बिमल ने आबू परवत पर दिलवारा का परसिद जहन मंदिर बनवाया था तो यह नाम आपको याद रखना है भीम पर्थम के सामंत बिमल ने आबू परवत पर ठीक है ये कहां पर है ये है राजिस्तान में ठीक है तो दिलवाडा का परसीद जैनमंदिर बनवाया था आगे हम बात करते हैं कि सौलंकी वंस का पर्थम सक्टी सली सासक कौन था उसका नाम क्या है उसका नाम था जैसिंग सिद्धिराज और परसीद जैन विद्यान हेम चंद जैसि जैसिंग सिद्राज के दरबार में था आगे हम बात करते हैं माउंट अबू परवत जैसे कि मैंने आपको बताया राजिस्तान में है ये तो माउंट अबू परवत पर एक मंडब बनाकर जैसिंग सिद्राज ने अपने सातो पुर्वजों के गजा रोही मूर्तियों की स्था दादा वादा इन लोगों को बिठा करके रखा तो आज भी अगर आप जाते हैं राजसान जैसे एरिये में मांट अबू में जाते हैं तो वहां पर आपको इस टैप का मंडब जो जैसिंग ने सिद्राज ने अपने साथो पुरूजों का बनाया था तो वो साफ साफ आपको देगा बड़े राम से काफी क्लीन एरिया है अगर आप वहां पर रहते हैं तो भी जाके देखना वहां पर आपको पता चल जाएगा आगे हम बात करते हैं देखिए मोडेरो का सूर्य मंदिर का निर्माड सौलंकी राजाओं के सासनकाल में हुआ था और सिद्पूर में रूद्र महाकाल के मंदिर का निर्माड जैसिंग सिद्राज ने किया था सौलंकी सासक कुमार पाल जैन मतानुआई था वह जैन धर्म के अंतिम राज के परवर्तक के रूप में परसिद हुआ और सौलंकी वंस का अंतिम सासक कौन था तो ये थे भीम दिती है याद दखेगा भीम सेकंड आगे हम बात करते हैं कि भीम सेकंड के एक सामन्त लवन परसाद ने गुजरात में बगहिल वंस के स्थापना करी बगहिल वंस की स्थापना किस ने करी भीम सेकंड के एक सामन्त लवन परसाद में गुजरात में करी थी बगहिल वंस की स्थापना और भगेल वंस का करण स्वैकिन गुजरात का अंती मिंदु सासक था और इसने अलाओ दिन खिलजी की सेनाओं का मुकाबला किया था आगे हम बात करते हैं देखें कलचूरी चेदी राजवंस कलचूरी वंस का संस्थापक कोकल था और इसकी राजधानी थी तिरीपुरी और कलचूरी वंस का एक सक्तिसाली सासक गांगे देख था और जिसने विक्रा माधित्य की उपादी धरण किये थी पूर्व मध्यकाल में स्वान सिक्कों के विलुप्त हो जाने के पश्चात इन्होंने सरपर्थम इसे प्रारम्ब करा था अगला जो पॉइंट है वो है कल्चूरी वन्स सबसे महांसासक जो था वो था आपका करणदेव कल्चूरी या चेदी राजवन्स का सबसे महांसासक कौन था उसका नाम क्या था उसका नाम था करणदेव जिसने कलिंग पर विजय प्राप्त की और तरी कालिंगा दीपती की उपादी धराण करी पर सिद्गवी राज सेखर कुल चूरी के दरबार में ही रहते थे अगला जो वन्स है वो है आपका सिसोद्या वन्स सिसोद्या वन्स कुछ खास नहीं है इसमें बताने के लिए लेकिन फिर भी हम बढ़ेंगे कि सिसोद्य वन्स के सासक अपने को सूर्य वन्स से कहते थे कौन से वन्स के सासक अपने आपको सूर्य वन्स से कहते थे तो वो थे सिसोद्य वन्स और सिसोद्य वन्स का सासक जो था मेवाड़ पर सासन करते थे और मेवार की राज़ानी थी उसमें चितोड और अपनी विजय के उपलक्षे में विजय इस्थम का निर्मार कराया था ठीक है विजय इस्थम का निर्मार किस ने कराया था ये आपको यादकना है राणा कुम्भा ने चितोड में कराया था ठीक है विजय इस्थम का निर्मा गया था तो आपको याद दकना है राणा सांगा एवं अब भ्रहाम लोदी के बीच में कब किस वर्स तो यह लड़ा गया था आपका 1518 इस्वी में देखिए अब हम बात करते हैं मद्देकाली भारत के देखिए इस वीडियो में मैं कवर करूँगा देखिए भारत पर अर्बो का आकरमन जैसे कि आप देख रहे हैं उसके बाद में डिसकस करूँगा आपसे महमुद गरजनी के बारे में कि उसने क्या करकाले करे थोड़ा उसके बारे में मैं आपसे डिसकस करूँगा उसके बा प्लीज इस वीडियो को वीडियो के एंड में आप लाइक करिएगा अगर पसंद आये तो और आपके जो भी फ्रेंड कमपटिशन के त्यारी कर रहे हैं उन तक इस वीडियो को शेयर करना प्लीच मत भूलिएगा देखिए हम बात करते हैं कि अरबो पर सुरी भारत पर अरब अरब का जब आकरमण हुआ भारत में उस संद्ध पर दाहिर का सासन था और भारत पर अरब वासियों के आकरमण का मुख्य जो एम था देखिए भारत पर जो अरबों ने जो आकरमण करा था उसका मेन अएम था केवल धन दौलत तूटना तर इसलाम धर्म का परिचार और देखिए यहां से अबके एक्जाम में एक कोशन काफी पर पुछा जाता है आपके स्ट एकजाम में खासतोर पर आपका MTS के एकजाम हो उस्में हो इसमें सीजर के एकजाम दोरों में पुछा जाएगा कि भारत पर अरबों का मुख्य अधर्म था उनका एम क्या था पर objective जो आपकी चार options होंगे वहाँ पर आपको या तो देगा धन दौलत लूटना या फिर देगा इस्लाम धर्म का पढ़िचार करना दोनों एक सान आपको option में बिल्कुल भी नहीं देगा तो आपको दोनों पर फोकस करना है एम था इसका धर्म को लूटना या फिर अपना इस गजनी सामराज्य का संस्तापक था अल पतगीन का गुलाम तथा धमाद कौन था उसका नाम क्या था उसका नाम था सुबुक्तगीन मेहमूद गजनी सुबुक्तगीन का पुत्र था अपने पुत्र के काल में गजनी खुरासान का सासक था ठीक है अपने पिता के सासन काल मे ठीक है नगत है नगती पर बैथा था तब इसके उमर क्या थी? उसके उमर थी 27 बड़ी बगदाद का खलीफा अथीर बिल्ला ने मेहमूद गजनी के पद को माननेता पराप्त करते हुए उसे एक उपादी दी थी एक नहीं बल्कि उसको उपादी मिली थी दो आप जाद रखेगा दो उपादी दोनों उपादी कोई से थी एक का नाम था यमीन उद्दोला यमीन उद्दोला और सेकंड जो उपादी का नाम था वो था आपका यमीन उल्मिलहा यमीन उल्मिलहा आपसे एक्जामें ये पुछता है कि यमीन उद्दोला और यमीन उल्मिलहा की उपादी किसको प्राप्त थी ठीक है तो आपको ये नाम याद अखना है आगे बात करते हैं कि महमूद गज्जी ने सरवाधिक भारत पर आक्रमन करा था ठीक है और ये CGL में क लुद्ध गज्णी ने भारत पर पर पहला जो आकरमन करा था वह कप कर था एक हजार एक स्वि में आपको ये जो वर्स याद रखना है ये वर्स कापी अच्छा है कि कहीं हम जाते हैं साधी बिया में किसी के मार्ज में तो हम आपर टीका लगाते हैं तो आप टीका कितने क माद्यम से आपको मैं इस तरह से समझा रहा हूँ ठीक है याद रखना है महमुद गजनी ने भारत पर आक्रमा करा था एक हजार एक इस्वी में और यह है आक्रमाड साही राजा जैपाल के विरुजदित था इसमें जैपाल की पराजे हुई महमुद गजनी ने भारत पर अधिपत्य अपना इस्थापित कर लिया अपना सामरे जवाई इस्थापित कर लिया और यह कब करा था यह कब करा था है तो यह करा था आपका 2001 इस्वी में महमुद गजनी का 1008 इस्वी में नगर कोट के विरूद हमले को मूर्तिवाद के विरूद पहली महत्पूर्ण जीत बताई गई है महमुद गजनी ने थाने सरके चक्र स्वामीन की कास्य निमित आदम कद परतिमा को गजनी भेज कर रंग भूमी में रखवाया ठीक है आप याद अखना कि चक्र स्वामीन की ये मूर्थी थी ठीक है कास्य से बनी थी और आदम कद परतीमा को गजनी भेज कर रंग भूमी में रखवाया अगला जो पॉइंट है वो है महमुद गजनी का सबसे चर्चित जो आकरमण है वो है एक हजार चौबिस में उसने एक आकरमण करा था सोमनात मंदिर जो कहां पर है सोराष्ट पर हुआ इस मंदिर की लूट में उसे बीस लाक दिनार की संपत्ती हाथ लगी ग्रीन से मैंने इ इसको प्राप्त हुई तो इसको संपत्ती प्राप्त हुई बीस लाक दिनार ठीक है और सोमनात की रक्षा में सहता करने के करण अनहिल वाड़ा के सासक पर महमुद ने आकरमण किया सोमनात मंदिर लूट लूटा उसने और लूट कर ले जाने के करम में महमुद पर जाटो उसके उपर आक्रमण किया और कुछ संपत्ती उससे लूट ली मतलब महमूद गजनी ने जो ये करा था दिनार प्राप्त करी थी मंदी लूटा था तो जाटों ने उसके उपर धावा बोल दिया और उससे कुछ उसके संपत्ती चीन ली महमूद गजनी का अंतिम भार के जो आकरमर था आखरी जो इसका आकरमर था वो था 1027 में जाटो के विरुद ठीक है और पहला कब था पहला मैंने भी आपको बताया था तो ये था आपका 1001 भी और लास्ट था इसका 1027 में महमूद गजनी की डैथ कब हुई 1030 में इसके डैथ हो गई और अलबरुनी, फिर्दोसी, उत्वी तथा फरुखी महमूद गजनी के दरबार में रहते थे यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट जो नाम है वो है आपका अलबरुनी किसके दरबार में रहता था आपसे ये कई पर पूछा गया एक्जाम में कर लेते हैं क्योंकि जरूरी है रिपीट करना देखे भारत बर अरब वासियों के आकरमन का मुख्य जो एहम था धन को लूटना और इसलाम धर्म का परिचार करना ठीक है और गजनी समराज्ये का संस्थापक था मतलब अल पत्गीन नामक एक तुर्क सरदार था जो क्या थ आपका खुरासान ठीक है अपने पिता के काल में घजनी खुरासान का सासक था और 27 वरस के आवस्ता में 1997 में गद्धी पर बैठा था इसको दो उपादी प्राप्त थी एक तो थी यमीन उद दौला और सेकिन उपादी इसको प्राप्त हुई थी यमीन उलमिलहा ठीक है मैक आकमड करने वाला जो भारत पर निपसा सका उसका नाम था में महमोद गज्दिव औरor तो राष्ट कितनी बार इसने नाकमड करा भारत पर यह करा 17 वार 17 कर ठीक है और फिर बात कर गए तीक को पहला क्र मिलक 51 में और जो आश्त जो आक्रमड था वो इसने करा था देखिए अंतिम करा था इसने एक रिया 27 में जाटो के विरुद और बाद में इसकी डैथ हो गई ठीक है अब हमने एक पॉइंट हमने ये भी देखा कि सोम्राथ मंदिर के बारे में कि इसने इसको लूटा कितने इसको दिनार प्राप्त हुई वो संख्या वो संख्या है 20 ला मुहमद गजनी के आधिन एक छोटा स्राज्य था 1153 जाफे 1153 इसमी में सहाब उदीन मुहमद गौरी गौर का सासक बना इसने भारत का पहला आकरमण 1175 इसमी में मुलतान के विरुद किया था और मुहमद गौरी का जो सेकिंड जो आकरमण था वो था 1178 इसमी में गुजरा पर हुआ था यहां का सासक भीम सैकेंड ने गौरी को बुरी तरह से प्रास्त किया था टेकर यहां प्रास्त किया था उसके बाद हम बात करते हैं देखिए या बॉर के बारे में आपको शैयद धर्थे दिखना रहो की तर आएं का परत्व रृकाप हुआ था तो मैं थोड 1901 में किस किस के बेच में हुआ था गौरी औम पृत्विराज चोहान के बेच में और इसका रिजल्ट का निकला एसका रिजल्ट यह स की निकला कि पृत्विराज चोहान इसमें विजह हुआ फिर उसके अब देखे बात करते हैं कि मुहमद गौरी भारत की विजित परदेशों पर सासन का भार अपने गुलाम से नापतियों को सौंपते हुए गजनी लोट गया उसने बोला कि मैं यह से जा रहा हूँ ठीक है और मुहमद गौरी की हत्या हुई कब हुई बारा सो चैसी को यह हत्या आप से पूछ लेता है हत्या कब हुई थी तो आपको याद अखना है बारा सो चैसी को देखें अब हम बात करेंगे सल्तनत काल गुलाम वंस के बारे में गुलाम वंस के स्थापना करी थी बारा सो चैसी में कुतुब बुदिर अभग ने वह गौरी का गुलाम था कुतुब बुदिर अभग किसका गुलाम था ये था गौरी का गुलाम और कुतुब बुदिर अभग ने अपना राजवी सेख 24 जून 1206 सुबी को केया था राजवी सेख का आप से डेट नहीं बोलेगा पूछेगा नहीं आप से पूछेगा मंद आप आपसे वर्स जरूर पूसकता एक्जाम में आपको याद रखना है 1206 में और कुतुब इदिन एभक की अपनी कैपिटल किया थी इसकी कैपिटल थी राजधानी थी लाहूर और कुतुब मिनार की नीव जो रखे थी उसकी जो फाउंडेशन जो हुआ था उसका जो नीव रख का जोपड़ा नामक मस्जित दोनों ही मस्जिद है झाय दिन का जोपड़ा भी एक मजिद है और कुवैत- adul-islam कोध में मजीद है इसका निरिमार जो कराया था वो कराया था एभक ने और कोधी दिन एभक को लाख बक्ष लाघ बक्ष मतलब 2 precise, लाख को मिने ओधना ही के उपर तो ये इंसान काफी अच्छा था कुतुब इदिन एभग इतना बुरा नहीं था तो आप याद रखेगा कुतुब इदिन एभग मतलब लाक रुपीज ठीक है इसको लाक बक्ष भी कहा जाता है आगे हम बात करते हैं देखिए प्राची नालंदा विस्विद्याले को द्वस्त करने वाला एभग का सहयक सेना नायक कौन था उसका नाम किया था उसका नाम था बक्तिहार खिल जी आप याद रखेगा ये नाम बक्तिहार खिल जी इसने क्या करा था इसने प्राची नालंदा विस्विद्याले को द्वस्त करवाया था आगे हम बात करते हैं देखेई ऐबक की जो ड्याथ हुई थी, 1210 इसुई में चोगान खेलता है, ठीक है? चोगान मतलब पोलो केलते समें, आपसे एक्जामे कूसτα है, कि चोगान खेलते समें, किसकी ड्याथ हुई थी, तो उसकी ड्याथ जो हुई थी, वह थी ऐबक की, आराम शाह हुआ था जिसने सिर्फ आठ महीने तक सासन किया और आराम शाह की हत्या करके इलतुतमीज 1211 इस्वी में दिल्ली की गद्धी पर बैठा इलतुतमीज 1211 इस्वी में दिल्ली की गद्धी पर किसकी हत्या के द्वारा बैठा था किसकी हत्या करके बैठा था तो ये था अराम शाह आगे हम बात करते हैं देखें इल्टुतमीज तुर्किस्तान का इल्बरी तुर्क था जो एबक का गुलाम एवं दामाद था ठीक है एबक की डैट के समय वह बदाईयों का गवर्नर था बहुत अच्छा कोश्चन से देखें इल्टुतमीज जो था तुर्किस्तान का इल्बरी तुर्क था ठीक है जो एबक का तुर्गुलाम था और उसका दामाद भी था लेकिन एबक की डैट के समय वह कहा का गवर्नर था तो वह गवर्नर था आपका बदाईयों का इल्टुतमीज लाहोर से राजधानी का इस्तानन तरित करके दिल्ली लाया ठीक है लाहोर से राजधानी को चेंज करा और वो क्या बनाए उसने कैपिटल उसने बनाए दिल्ली और इल्टुतमीज पहरा सा सकता जिसने 1239 इस्वी में बगदाद के खलीफा से सुल्तान पत की वैदानिक सुक्रिती प्राप्त की और इल्टुतमीज के डाद कब हुई थी यह हुई थी अप्रेल 1236 इस्वी में देखें इल्टुतमीज के बाद उसका पुत्र जो था उसका नाम था रुकुन दीन फिरोज गद्दी पर बैठा वह एक अयोग्य सासक था ठीक है वो पड़ा देखा नहीं था बेको अनपर था उसके कोई नौलज नहीं थी जुद्ध के बारे में इसके अलपकालीन सासन पर उसकी माँ शाह तुरकान चाही रही मसलब की नाम को तो बेटा बैठ गया सीट पर ठीक है उसके बाद में लेकि उसको जुद्ध के बारे में कोई भी नौलज नहीं थी लेकि उसकी माँ नहीं ठीक है पूरा राजपार्ट समाला जुद्ध की पूरी रूप देखा जो बनती थी वो समाली सेनापती से जो भी डिसकस करती थी वो उसकी माँ करती थी ठीक है ना उसकी माँ कौन थे इसकी माँ रुकुनदीन फिरोज की माँ का नाम किया था ये नाम भी काफी important है कि ये MPPSC प्रिलिम्स एक्जाम में पूछा जाता है कई बार और ये कुशन सोड़ा सा डीप है लेकि इतना भी डीप नहीं है कि आप प्रिलिम्स की तियारी कर रहे हो ठीक है MPPSC की तियारी कर रहे है और आपको ना पता हो तो आप याद रखेगा अब याद करिये गा तुरकान चाहए रही मा का नाम क्या था मा का नाम था मा का नाम था शाह तुरकान आगे हम बात कौना देखिag चाह तुरकान के आवंचित परभाफ से परशान होकर तुर्की अमीरों ने रुकून दीन को हटा कर रजिया को सिंगहासन पर आसिन किया इस प्रकार रजिया बेगम पर्थम मुस्लिम सासी का महिला थी जिसने सासन की बागदोर समा ली ठीक है एक्चुली ये जो रजिया बेगम थी ये इल्तियुतमिस की ही पुत्री थी ठीक है समाज ने यह बोला भी इसको कुछ है नहीं इसको उटाओ जहां से तो उसने बोला सिंबल ठीक है इल्टी तमिल्स के पुत्री स्याद जाला समझ जा रहे हैं तो इसको बढ़ाते हैं हम गदी पर ठीक है तो याद रखेगा रजिया बेगम पर्थम मुस्ली महिला सासक थी जि अब रजिया ने क्या करा रजिया जैसे ही गद्धे पर बैठी जैसे उसने सासं के बागडोर समा ले उसने सप्से पहले परदा पर्था का त्याग करा कि परदा पर्था अगर हो गी तो महिलाए जो होंगी वह युद मुविवे धंसे नहीं उतर पाती थी या फिर अगर भी उत करना चाहती ती तो बर्दा जो उसके फेस का गए होता था तो उसको सामने वाला शतररं लंग से दिखाए नहीए डिएता था तो उसे खारक आप से हम लोग पर्दा-bता का त्याक करेंगे 따라 पुर्सो के तरह हम ऩाइगा त्योगा पहनेंगे जैसे कि बड़ा कुर्टा होता है पजामा होता है तो इस टक को बोलते हैं चोगा चोगा पहनेंगे इसको बोलते है काबा तथा कुलहा मतलब टोपी पहन कर राज दर्वार में खुले मूझ से यह जाने लगी ठीक है यह पहली महिला जो थी पर्था मुसलिम महिला थी और इसने से पहले पर्दा पर्था कुत्या करके पूर्सो की तरह नौमली जो होता है चोगा पहन करके और टोपी दिन से पहन करके राज दर्वार में खुले मूझ आने लगी ठीक है रजिया ने मलिक जमालुदीन याकुत को अमीर आखुर मतलब घोड़े का सरदार निक करा घोड़े और उसे बंदी मिनाकर दिल्ले की गद्धी पर मुहिर जुदीन बेहरम शाग को बैठा दिया गया अब रजिया की जो मैरिज हुई इसके पती का नाम क्या था पती का नाम था अलतूनिया बहुँच्छा नाम है अलतूनिया लेडिस जैसा नाम लगता है लेकिन आप नाम याद रखेगा रजिया की साधी हुई थी अलतुनिया के साथ और इस साधी करने के बाद रजिया ने पुने गद्धी प्राप्त करने का परियास किया लेकिन वे क्या रही वे ऐसा फल हो गई लेकिन रजिया की एक डैथ हुई रजिया की हत्या करी गई ये कुशिंस काफी इ पास करी थी ठीक है ना रजिया की हत्या कब और कहां पर हुई थी आप से एक्जाम में यह पूछ सकता है तो आप या दखेगा 13 अक्टूबर 1240 इस्वी को कैथल में ठीक है बहरम सा को बंदी बनाकर उसकी हत्या मई 1242 इस्वी में कर दी गई बहरम शा के बाद दिल्ली का सु मसूद शाह 1242 इस्वी में बना लेकिन बल बनने सडीनटर के द्वारह 1460 इस्वी में अलालत दीन मफ्वी सवह को Сल्टान के पद से हटा दिया और प्र सुक्रीक्ष मीन मेहमुद स्वी को सुल्टान बना दिया देखेड मैं आपरेशना में हिस रंजिस होती थी युद करत ते ते एरस्ते में उसकी थ्यात करा देते थे ठीक है ना क्योंकि कहते हैं प्यार और जंग में सब ज़ायज होता किछली जो जंग होती थी उसमें सब कुछ जायज था अभाट करते है कि बलबन ने अपने पुत्री का विवाद जो कराए था इसका रियल जो नेम था या फिर बच्पन का नाम किया था वास्ते भी नाम किया था तो इसका नाम था बहो दिन वह इल्तुतमीज का गुलाम था तुर्कान ए चिहल गानी का विनास किस ने किया था तो ये करा था बलबन ने याद रखेगा मैं अगर रिपीट कर रहा हूँ कि तुर्कान ए चीहल गानी का विनास बलबन ने किया था और बलबन 1266 एस्वी में ग्यासदीन बलबन के नाम से दिल्ले की गद्दी पर बैठा था कौन गयासुदिन बल्बन के नाम से दिल्ली की गद्धी पर बैठा था तो ये बैठा था बल्बन, बल्बन का एक अन्य नाम क्या था गयासुदिन बल्बन, कब बैठा था, 1266 में तो आपको ये तीनों चीज़े याद रखनी है एक तो ये वर्स 1266 और सेकिन आपको याद रखना है गयासुदिन बल्बन के नाम से दिल्ली की गद्धी पर बैठा था ठीक है यह मंगोलों के आकरमन से दिल्ली के रक्षा करने में सफल रहा राज दरवार में सिजदा एवं पैबोस पर था कि सुरुवात बल्बन ने की थी ठीक है सिजदा और पैबोस पर था कि सुरुवात किस ने करी थी तो यह करी थी बल्बन ने आगे बढ़ते हैं देखिए बल्बन ने फार्सी रीती रिवाज पर अधारी नवरोज उत्सव का प्रारंब करा था यह एक फैस्टिवल था तो यह फैस्टिवल नवरोज उत्सव का प्रारंब किस ने किया था तो यह करा था बल्बन ने देखिए अगला जो पॉइंट है कि अपने विरोधियों के प्रती बल्बन ने कठोर लोह एवं रक्त के निती का पालन किया था और नसरुदीन महमूद ने बल्बन को उलूंग खा की उपादी परदान की थी ठीक है नसरुदीन महमूद ने बल्बन को यह उपादी दी थी ठीक है उलूंग खा की उपादी किसको प्राप्त थी तो यह थी बल्बन को और किस ने दी थी यह दी दी थी नसरुदीन महमू आगे बात करते हैं देखिए बल्बन के दर्बार में फार्सी के पट्शित कभी थे अमिर खुसरो अमिर खुसरो फार्सी के पर्ट्ष Mogade जो कभी थे घुस के दर्बार में थे तो यह ते बल्बन के याद रखेगा दोनु दीन कैमोर्ज काफी अच्छा नाम है ये और काफी important नाम है बच्चो आज के इस वीडियो में बसके वले इतना है आगे हम वीडियो में बात करेंगे कुछ नए topic के साथ में देखिए ये जो वीडियो में लेकर आ रहा हूं आपके सामने ये page by page है कोई भी pages में skip नहीं है और दिरे दिरे करके मैं science भी cover करूँगा geography भी cover करूँगा लेकिन एक series के साथ ही मैं खतम करूँगा जैसे ये book चलती रहेगी आगे वैसे वैसे वीडियो आपके बनते रहेंगे आपका science का topic होगा या फिजिए geography का topic होगा वो इस book के recording ही आपको मिलेगा तो इसी के साथ मैं लेता हूँ अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज को लाइक करेगा और आपको जो भी friend competition के त्यारी कर रहे हैं उन तक इस video को share जरूर करेगा बाइबाइ टेक केर and all the best